वो मिल ली पाई और इसी कानन से थोड़ी सी निराश थी उनसट मीटर आसपास 58.93 अठावन दश्मला नौ तीन का ये इनका दूसरा अटेम्ट तो पहला अटेम्ट साथ दश्मला साथ दश्मला अठाटर का साथ आठ निकोला अगरणिकोवा फर्स्ट फाउल था दूसरे में 60.03 तर्ड अटेम्ट लगबग 57 से थोड़ा आगे तो ये भी इनका बेस्ट अटेम्ट डिफिनेटली नहीं होगा एक बार क्रोस कर चुकी हैं 60 हाइट जादा इस कारण से फिर से वही परिशानी की लेंथ नहीं मिल पाई 57.04 एक और अब भारत की अनुरानी अपने तीसरे अटेम्ट के साथ दूसरा अटेम्ट इनका थोड़ा डिले हो गया था टेक्निकल मैलफंक्शन के कारण एकुप्मेंट में जो मेजरिंग एकुप्मेंट है 53.09 इनका बेस्ट काफी आगे निकलना पड़ेगा इससे अगर क्वालिफाइंग रेस में बने रहना चाहती है ये रिलीज बेटर 54 के आसपास तीसरे अटेम्ट से बेटर ये है पहला अटेम्ट 50.35 दूसरा 53.19 और ये 54 मीटर के आसपास का डिस्टिंस लग रहा है 54.04 ये बेस्ट अटेम्ट अब तक बारत की अनुरानी का लेकिन ये टॉप 12 में बनाये रखने के लिए शायद काफी ना हो जो हालात हैं अब तक कॉम्पेटिशन के उसमें 60 मीटर से आगे अगर अथलिट निकले तो केराविंगर अमेरिका की अमेरिकन कोचिंग स्टाफ ये थर्ड राउंड है थ्रोवर्स के लिए झाल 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 करा रही हैं रोमानिय खिलाड़ी यह हैं एसुलू टिन्बेकोवा वर्ल्ड चैंपियन और उनका मुकाबला रोमानिया की क्रिस्टा तुन्डे इंक्रेस से 62 किलोग्राम का क्वाटर फाइनल मुकाबला है यह और एसुलू के बारे में कहा जाता है कि जब भी वो ग्राउन पॉदिशन पर होती हैं वहां से भी स्थिति को पलटने में माहिर होती हैं और लेक अटैक तो उनके सिधस्थ हैं ही वो उसमें और कई बार गर्दन से पकड़ कर गिराने में और थ्रो करने में भी बहुती सिधस्थ हैं एडवार्डो ब्राजील के इस मुकाबले के होंगे रेफरी तैयार टिन बेकोवा क्या वो उस थिति में ले आएंगी जो उन्होंने नूर सुल्तान में कजाखिस्तान के शेहर नूर सुल्तान में वर्ड चैपिय बनने का गौरव हासिल किया था किरगेस्तान के लिए और यहां थोड़ी सी अटेकिंग दिखाई देती हुई रोमानिया की क्रिष्टा गर्धन की पकड़ और दाएं बाएं हाथ से पूरी तरा से रोके हुए एस उलू और यह गर्धन से गर्धन सिर से सिर मिलाया हुए यह जो सिति होती है आम तोर पर भारतिय दंगलों में खूब देखने को मिलती है और किस जैसे चापानी रसलर्स लड़ती हैं बिलकुल वही लहजा कोई स्टांस का इस्तेमाल नहीं पैतरों का इस्तेमाल नहीं और ये अब रोमान याई खिलाडी भी ऐसा ही कर रही है पैंतरों का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं कर रही एक मिनट समाप्थ हुआ दूसरा मिनट चल रहा है एक दूसरे की शक्ती को तोलते हुआ और खुबसूरती के साथ पट लगाया डबल लेक अटेक किया खुबसूरती के साथ गिराया और गिराने के साथ ही पीछे आई और यहाँ पर दो अंक और यहाँ फीतले की पोजिशन बनाना चाहती थी लेकिन वहाँ घूमी किस्टा दो शूनिल की बड़त बनाए हुए टिन बेकोवा डबल लेक अटेक बिलकुल चुस्ती फूर्ती की तरह जिस तरह कहते हैं ना भिजली की तरह अटेकिंग और यहाँ फीतले बांदे हैं इन्होंने और भारत में कई पहलवान चाहे वो राहुलमान हों चाहे वो योगेश्वरदत हों क्रिपाशंकर हों इन्होंने फीतले पर कई बार अंकब बटोरे हैं अच्छे खासे और खासकर योगेश्वरदत का प्रिय दाओ लंदन उलम्पिक खेलों में उन्होंने इस दाओ का कई बार इस्तेमाल किया और कांसे पदक उन्होंने हासिल किया फिलाल दो शुने के अंतर से संतुष्ट तिन्बेकोवा बिजली जसीर अफ्तार और उसी से डबल लेग अटेक करके इन्होंने दो अंक जुटाए थे महत्रपूर्ण दो अंक दो मिनट समाप्त हुए इस मुकाबले के और इस बार लेग अटेक करने की कोशिश लेकिन बहुत ही अच्छा बचाफ किया बचाफ बेहतरे इन और आथनिक कुश्टियों में लेग अटेक यानि सिंगल लेग अटेक जिसे आप देसी भाषा में कहते हैं इक हरी पट या डबल लेग अटेक जिसे पट लगाना कहते हैं उसका बहुत ही महत्व होता है और आप इसके दम पर कुष्टी का नक्षा बदल सकते हैं ये देखिए बाएं हाथ की रीच काफी दूर से लड़ती हुई एतियात बड़ती हुई दोनों रेसलर और ये बास समझी भी जा सकती है क्योंकि यहाँ थोड़ी सी चूक भी बहुत म रिल्ड चेंपिन के सामने यदि आप इस तरह से उसे रोके रखते हैं सिंगलेट को पकड़ना एलाउड नहीं होता यानि पोशाक को पकड़ना उसकी अनुमती नहीं होती और ये पहला राउंड समाप्त हुआ पहले राउंड की समाप्ती पर टिन वेकोवा दो क्रिस्टा चूने यहां रोमा नियाई खिराडी क्रिस्टा पर निश्चत तौर पर ये देखिए पहले दो अंक बटो रहे थे डबल लेग अटेक करके उसके बाद उन्होंने फीतले बांदें की तयारी कर ली थी और समझाते हुए टिन वेकोवा को जो चूकी थी क्योंकि दो अंक से ही वो संतुष्ट हो गई थी जदी एक बार फीतले बन जाते तो वो मुकाबले को वहीं समाप्त कर सकती थी क्योंकि बार-बार आप जब रोल करते हैं तो आपको दो-दो अंक मिलते जाते हैं और आप जो नियम है कुष्टियों का दस शूनने की जब बढ़त या दस अंकों का जब अंतर हो जाता है तो कुष्टि को रुकवा दिया जाता है वही कुछ समझाते हुए थे, कुछ तेर पहले समझाया, रेफरी ने, इनके कोच ने, काफी दूर से लड़ती हुई, जानती हैं कि टिन बेकोवा का लेग अटेक बहुत ही सिध्धस्त है, बहुत ही शानदार है, क्रिस्टा काफी दूर से लड़ती हुई, एक अच्छी पकड़ की तलाश, दोनों रेसलर्स को, एक हाथ से गरदन को पकड़ा गूमना चाहती थी, गूमकर पीछे आना चाहती थी, लेग अटेक की कोशिश की, और अपने ही दौर में उलजी, लेकिन एक लेग, लेफ्ट लेग को अपने गिरफ्ट में करने में को में इसे तबदील कर पाती है, थवा नहीं, और ये खतरनाक हो सकता है इस वार, टिन बेकोवा अपनी उर्जा को उन्होंने पूरी तरह से डेंजर पोजीशन में ले आई, दो अंक और बटोरे उन्होंने, ये देखिए, कुष्टी का मुकाबला, 6-0 का स्कोर, और भई, नहीं, उन्होंने कर दिया, बाइफॉल, चितपट के अधार पर इस कुष्टी को जीतने में सपल रही, एक मिनट पावन सेकंड, पहले दो अंक बटोरे, फिर दो अंक बटोरे, 6-0 की बढ़त ली और उसके बाद उन्होंने डिंजर पोजीशन के बाद, स्टेडियम की दिखाने के लिए मजबूर कर दिया, क्रिस्टा को, और वर्ल्ड चेंपियन के इरादे, आपको इस राउंड में दिखाई दिये, एसुलू टिन्बैकोवा, जो कभी साक्षी मलिक्स के हाथों पराजित हुई थी, रियो ओलम्पिक में, लेकिन यहां उनके इरादे बहुत की दुरुस्त, और ये देखिए, बाइफॉल का खत्रा था, दोनों कंधे लगे, और जैसे ही दोनों कंधे लगे, वहीं रेफरी की विसल बजी, और ये देखिए, रेफरी का इशारा, मैट पर जो उन्होंने अपना हाथ तेजी से मारा, ये इस बात का परिचाया कि वो च झाल, एक मैज बात कि वो चफ्वा डाहत की वो चाषिए टिछा मारा था तेखिए, पया हा ये देखिए, और देखिए, पया ह। झाल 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 मारको हारी में से एरे नाम एक बार फिर से आप सभी का हार दिका भी नंदन और स्वागत और अब से कुछ दिर पहले टेन बे कोवा वर्ल्ड चैंपियन ने अपना मुकाबला जीता था चित्पट के अधार पर और अब इस वक्त पिक्चर स्क्रीन पर आप देख सकते हैं युक्रेन वर्सिस चाइना युक्रेन की कोलिया धेंग को और जे लॉंग चाइना की नाम लॉंग है लेकिन उतनी लॉंग नहीं है यह महिलाओं के 62 किलोग्राम वर्क के यह मुकाबले चल रहे हैं गोलिया धेंग को अच्छा खासा तजुर्बा युक्रेन अच्छे खासे रेसलर्स दिये हैं युक्रेन ने और इस पर गिराया खतर राख हो सकता है इस पर चित्पट का खतरा मंड राता हुआ रेफरी का इंतिजार देखना है गर्दन से बहुत ही अच्छे तरीके से गिरिफ्ट में लिया था कोलिया धेंग को ने जैसे कि हम युक्रेन की तारीफ कर रहे थे वही कुछ हुआ लगते है हमारी कुछ आवाज पहुँच चुकी है कोलिया धेंग को के पक्ष में कोलिया धेंग को के पास अपनी पूरी शक्ती उन्होंने जोंक दी है और वहीं तारीफ करनी होगी डिफेंडर जे लॉंक की चार शुन्ने की बड़त थी और उसके बाद चित्पट के अधार पर इस कुछ्टी में विज़ाई रही युक्रेन की कोलिया धेंग को पहले चार शुन्ने की बड़त डेंजर पोदिशन काफी दिर तक होल्ड किया हुआ था उन्होंने जे लॉंक के पास कोई जवाब नहीं था और इरिना कोलिया धेंग को विज़ई रही इस मुकाबले में युक्रेन की रेसलर इस पोदिशन में काफी देर तक चीन की जे लॉंग ने अपने आपको रोके रखा ब्रिच पोजिशन बनने नहीं दी थी कोलिया देंको ने और यहां से अपनी पूरी शक्ति को जोग दिया था कोलिया देंको ने झाल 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 जहां चल रहे हैं महिला कुष्टी के मुकाबले जोहाना मैटसन स्वीडन की यह वही जोहाना मैटसन है जो सोफिया मैटसन जिन्होंने खूब नाम कमाया है कुष्टी के ख्षेतर में और वाई कवई युका को जो की वर्ल्ड चेंपिर्शिप की सिल्वर मैडलिस्ट अभी थोड़ी देर पहले ही एसूलू टैन्बकोवा जो मुकाबला जीत कर आई हैं उन्होंने इसी जपानी खिलाडी को पराजित करके सोन पदक हासिल किया था नूर सुल्तान में 2019 की वर्ल्ड चेंपिर्शिप में चोहाना मैटसन वर्सेज युका को कवई 2019 में काशे पदक और 2018 में सिल्वर मैडल वर्ल्ड चेंपिर्शिप में और वर्ल्ड अंडर 23 चेंपिर्शिप की स्वण पदक विजेता और 2020 की एशियन चैंपियन भी है युकाको कवई आप बिल्कुल कन्फ्यूज मत होईएगा ये युकाको कवई इनकी एक बहन रिसाको कवई है ये उनकी बहन है और वो भी वर्ल्ड चैंपियन रही है और इनको वर्ल्ड चेंपियन और उलम्पिक चेंपियन बनने कहिए अभी दरकार योहना मैट्सन गर्दन से खीचने का प्रयास एक अच्छी पकड़ की तलाश दोनों रेसलस को जॉनसन मैट्सन हाला कि सोफिया मैट्सन की ये बहन नहीं है लेकिर उन्हीं के देश से तालुक रखती है स्वीडन से और सच कहा जाए तो स्विडन में कुष्टी को जिन्दा रखने में बहुत बड़ी भूमिका जोहानसन मैटसन की भी और सोफिया मैटसन की भी सोफिया मैटसन को विनेश फोगट ने पराजित किया था कजाकिस्तान के शहर नूर सुल्तान में और ये जोहाना मैटसन है ये भी थी पिश्ली बार 58 किलोग्राम वर्ग में रियो में और अब ये वजन बढ़ा कर 62 किलोग्राम में आ गई है और इतना वजन बढ़ना बहुत ही स्वभाविक है उलम्पिक खेलों में एक अंक मिला है पैसिविटी का क्योंकि स्लो धीमा लड़ रही थी मैटसन और इस पर लेगटक किया खुबसूरती के साथ खतरनाख हो सकता है लेकिन पीछे हटकर उतना ही अच्छा बचाव जितना अच्छा लैक उतना ही अच्छा बचाव लेकिन मैटसन के भी वीरा थे बुलंद लेकिन पैरों के बीट में कोई बड़ा वास्ता किया कोई जैप नहीं दे रही है ग्रिप का अवसर नहीं मिल पारा पूरीत रहां से और यहां से उठाना लिफ्ट करना पीछे आना यह सब एक साथ पोजिशन्स लेना बहुत माइने रखता है तब ही मिलते हैं अंक और यहां ग्रिप छूटी दो अंक बटोरने में काम्याब बेहतर सिद्धी में हो गई है समय स्विडन की जोहाना मैटसन दो एक से आगे ना सिर्फ अंकों के लिहाज से वो आगे हैं बलकि बड़ा अंक भी उन्होंने अरजित किया है यानि अब जापान की रेसलर अगर एक अंक भी बटोर लेती है तो भी स्विडन की रेसलर का ही पलला भारी रहेगा क्योंकि बड़ा अंक उनके नाम और पहले राउंड की समाप्ति पर जोहांसन मैटसन जो हैं वो आगे हैं कवई युकाको के खिलाफ और क्या ये उलट फेर होगा ये देखना बहुत ही दिलस्थ होगा क्योंकि जापान की रेसलर ने शुरुवाती बड़त जरूर बनाई थी लेकिन खाली एक अंक की बड़त बहुत माइने नहीं रखती है आपको उसको आगे बढ़ाना होता है बड़ा अंकरजित करना होता है जिसमें जोहांसन मैटसन जो हैं वो काम्याब रही हैं वास्ता म में तारीफ की हगदार लेकिन अब यहां सवाल सबसे बड़ा यही कि क्या इसको वो मैंटेन कर पाएंगी इसको बरकरार रख पाएंगी यह देखना बहुत ही दिल्चस्प होगा दो एक की बड़त के साथ जोहांसन मैटसन तयार ब्लू को पोशाक में निली पोशाक में और लाल पोशाक में आप देख सकते हैं पीट पज़ापान अंकित कवई युकाको कवई जो की रिशाको कवई की बेहन है और यह डबल एक अटेक यह घुसूरती के साथ अपनी ख् एक अंक था उनका पिछड रही थी और कहां चैंपियन की दहाड अगले राउंड में देखने को मिली दो के मुकाबले पांच अंकों से आगे चल रही हैं समय जापान की युकाको कवई पिछडने के बाद शान्दार वाफसी और जब आपके परिवार में कोई सदस से बहलवान होता है वर्ल्ड चैंपियन होता है एशियन चैंपियन होता है तो बाकी खिलाडियों को तैया अफसर मिलता है और यहां डबल एक अटेक किया कुफशूरती के साथ यहां दोंक और मड़ोर कर अपने सिति को मजबूत किया साथ दो की बनत बनाने में कामयाफ जपान की कवई और यहां पर फितले बाद नियम है कि अगर दस संकों का फासला हो जाता है दो पहलवानों के बीच में तो वहीं कुष्टी को रुकवा दिया जाता है नौ दो से आगे इस मुकाबले में युका को कवाई पिछडने के बाद शांदर तरीके से वाफसी और चेंपियन की दहार देखने को मिली है इस मुकाबले में वर्ल्ड चेंपरशिप 2018 की सिल्वर मैडलिस्ट और 2019 की ब्राउंज मैडलिस्ट और अंडर 23 की 2018 की वर्ल्ड चेंपियन पिछडने के बाद कैसे वापसी की जाती है उसकी एक बहुत अच्छी मिसाल कायम की युका को कवई ने साथ अंकों की बड़त जोहंसन मैटसन के खिलाफ स्टुडन से तालुक रखती है मैटसन जैसा कि हमने आपको बताया कि विनेश वोगट से हारी थी इनकी सोफिया मैटसन और इन दोनों ने स्वीडन में कुष्टी को जिन्दा रखा हुआ है जोहांसन मैटसन और सोफिया मैटसन हालांकि दोनों बहन नहीं है लेकिन कुष्टी की एक ऐसी पहरी हैं जिनसे स्वीडन की कुष्टी को जाना जाता है नौदों की बड़त युका को कवाई के पक्ष में, बीच-बीच में टिफ्स देते हुए, और अच्छी पकड़ के साथ खीचने का भी प्रयास था, और बिल्कुल जोन के और पास ले आई हैं, जॉनसन मैटसन को, मैटसन उच्छाह जादा विश्वास कम जोन से बाहर निकल का जापान की रेसलर, युका को कवाई के पक्ष में, दस दो से आगे, युका को कवाई, रिसाको कवाई की बेहन, और रिसाको अंतराश्टी स्थर पर बहुती सिधस्त रेसलर, पट लगाने का प्रयास किया था, बहुती अच्छे रक्षन का परिचे देते हुए, इस खत समाप्त हुआ मुकाबले का समय और इस तरह से इस मुकाबले में विजय रही निर्विवाद रूप से चैंपिन की तरह उबरी युका को कवई लक्षन उन्होंने दिखा दिये हैं कि कैसे मुकाबले को लड़ा जाता है और कैसे पिछडने के बाद शांदार तरीके से वापस की जाती है बड़ा कॉइंड उसका से एक एक लिया था से दो लिए मुझे लगा मेरा मेरा समय पुड़ा हुआ मुझे लगा हुआ हुआ कि लगान मंगोलिया वर्सिस बुल्गारिया ये वही मंगोलिया रैसलर है इन पर आप नजर रखिएगा जिन्होंने भारत की सोनम को पराजित किया था तब हम चाहते थे कि मंगोलिया रैसलर हारे लेकिन अब हम चाहते हैं देश्वासी चाहते हैं कि मंगोलिया रैसलर जीते क्योंकि ये जीतेंगी तभी रास्ता खुलेगा सोनम का रैपिटरेज राउंड का इश्याई चेंप्रिशिप की सिल्वर मेडलिस्ट मंगोलिया की खुरे खुँ बोल रहा तुँ हा जिन्होंने दो अंक की बहुती बहतरीन टेक्निक लगाई थी लेग अटेक किया था और वहीं सोनम के बढ़ते हुए कदमों को रोक दिया था क्योंकि सोनम उस समय बढ़त बनाये हुए थी एक एक करके उन्होंने दो अंकबट हो रहे थे जोन से बाहर धकेल कर लेकिन वहीं अब इनका मुकाबला बुलगारिया की टेबी मुस्तफा से जासर डोगू एक इन्विटिशनल टूर्नामेंट होता है उसकी ये सोन पदक विजेता है मुकाबले की रेफरी इटली की इता अनुभवी और ये इशियाई चेंपिन्शिप के सिल्वर मेडलिस्ट और उनका मुकाबला जुसिन तोवे मुस्तफा से जासर डोगू टूर्नामेंट की सोन पदक विजेता पॉलेंड कप जो हुआ था पिछले दिनों उसकी कांस से पदक विजेता ये रोपिन चेंपिन्शिप जो इस साल हुई थी उसमें विशेश नहीं कर पाई थी नवास्थान इने हासिल और वर्ल्ड चेंपिन्शिप 2019 की जो की नूर सुल्तान में आजुद की गई थी कजाकिस्तान के शहर वहां भी ये खिलाडी सिल्वर मेडलिस्ट तकड़ा मुकाबला है लेकिन हमारी देशवासियों की उमीद की किरन इस समय मंगोलियाई रैसलर पर क्योंकि मंगोलिया रै किया कुफ सूर्ति के साथ भरंदाश किया पहले एक अंक फिर दो अंक बटोरे और एक अंक और यानी 400 से आँगे और ये टैनिस का मुस्तफा विजय रही और इस तरह से भारत की 62 किलोग्राम की उमीदें समाप्त हो गई हैं अब सोनम नहीं उत्रेंगी ओलम्पिक के इस मंच पर क्योंकि मंगोलिय रेसलर की हार का मतलब है सोनम का रास्ता समाप्त हो ना एक धी अंक नहीं बटोर पाई थी बुर्ता लुआ और अच्छे बुलंद इरादों के साथ तक्निकी दक्ष्टा से विजय रही बुलगारियाई रेसलर जिनके पास अच्छा खासा तुजर्बा था वर्ल्ड चेंप्रिशिप 2019 की सिल्वर मैडलिस्ट ने ये मुकाबला जीता मुस्तफा युसिन ने हराया मंगोलिय रेसलर खुरे खु बोल रातुआ को बेदरीन अच्छी पकड़ भारंदाज का बहुत ही अच्छा परिच्छ और ये एक ऐसी ग्रिप होती है जिस पर आप लगातार इसका इस्तेमाल करते हुए मुकाबले को समाप्त कर सकते हैं और वही कुछ उन्होंने किया इस मुकाबले को एक तरफा बना दिया क्या हुत है और इस तरह से टन्बेकोवा और कवई इनके बीच में जंग बहुत ही मशूर रही है और वो स्वन पदक के लिए मुकाबले में उतरेंगी और वहीं भारत की सोनम की उमीदे समाप्त मंगोली रेसलर की हार की वज़ा से इन बेकोवा ने युकरेन की रेसलर को हराया था पिछले मुकाबले में तीन मैट है मैट A, B और C यहाँ पर होते हैं अंतराष्टी मुकाबले अंतराष्टी कुष्टियों के मुकाबले अलम्पिक जो भारती रिष्टिकोंड ही नहीं बलकि यह कहिए कि महाकुम्भ जिसे कहा जाता है 68 किलोग्राम में अगर हम देखें तो ब्राउंस मेडल मैचेज युक्रेन वर्सिस जापान सारा दो शोव जापान की चरका सोवा से मुकाबला करेंगी 68 किलो में भारत का कोई भी परतियोगी अलम्पिक के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाया था अलगि इसमें नवजोद कॉर एशियाई चेंपियन मौझूद थी पूर एशियन चेंपियन रितू मलिक थी दिव्या काकरान थी लेकिन 68 किलो में भारत की कोई चुनौती नहीं लेकिन 62 किलो में जरूर सोनम ने चुनौती रखी दर्शकों का प्रवेश वर्जित है लेकिन यहाँ पर ये खिलाड़ी और अधिकारियों का दल तो पहले दो दिन अगर हम बात करें कुष्टियों की तो उलम्पे कुष्टियों में ग्रीको रोमन शेली की कुष्टियों के मुकाबले हुए महिलाओं के 76 किलो ग्राम वर्ट के मुकाबले हुए 68 किलोग्राम के मुकाबले हुए और आज 62 किलोग्राम के मुकाबले हुए और सेमी फाइनल और उसके बाद सेमी फाइनल तक का एक दिन और दूसरे दिन गोल्ड मेडल की बाउट और ब्राउंज मेडल का मुकाबला और नए वजनों का पदारपन ये है कुछ कुष्टी की शेली कुष्टी का कारिक्रम कुछ इस तरीके से बनाया गया है पहले एक ही दिन में आप आपको चार-चार-पांच-पांच कुष्टियां लडने ही पड़ती थी पहलवान ठक कर चूर हो जाते थे लेकिन युनाइटेड वर्ल्ड रेस्लिंग ने नियमों में कुछ बदलाव किया और अब दो दिन मुकाबले चलते हैं हर वजन के तो क्यों 2020 और भारत की ओर से साथ पहलवान चुनौती रख रहे हैं और जिसमें से अब साथ में से बचे छे सोनम की चुनौती समाप्त हुई चाहे युका को कवई हो चाहे एसूलू हो इन्होंने वास्ता में प्रभावित किया अपने पिछले मुकाबलों में स्टेंडिंग रेस्लिंग यहां उंगलियों को आप मोड नहीं सकते रेफरी की बहुती तीकी नजर रहती है इसे बहुती सम्वेदन शील भी माना जाता है यहां प्रभावित किया अपने वास्ता है झाल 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 झाल